नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों आज हम यहां पर आपके सामने एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ लेकर आए हैं। यहां पर आप देख सकते हैं, जैसा कि स्क्रीन पे लिखा हुआ है, deled 2017 बैच, 2018 बैच और 2019 बैच के लिए अति महत्वपूर्ण सूचना है ये। यहाँ पर आपकी जो deled की परीक्षाएं होनी है, द्वितीय सेमेस्टर और चतुर्थ सेमेस्टर, चाहे आप कोई भी बैच से हो, 17 बैच से हो, 18 बैच से हो, 19 बैच से हो, अगर 17 बैच के हैं तो द्वितीय या फिर चतुर्थ सेमेस्टर में अगर आपकी बैक लगी हुई थी तो आपके जो परीक्षा होनी है उसके सेंटर जारी कर दिए गए हैं। 18 बैच और 19 बैच, 18 बैच की चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा हो रही है और द्वितीय सेमेस्टर की बैक परीक्षा हो रही है। उसके लिए इस परीक्षा के लिए सेंटर, परीक्षा सेंटर की जो लिस्ट है वो जारी कर दी है पीएनपी ने, और 19 बैच जो द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षा देने जा रहा है उनके लिए भी जो परीक्षा सेंटर की लिस्ट है वो जारी की जा चुकी है। तो आपको हम वो पूरा लेटर दिखा देते हैं और सब कुछ जितने भी यहाँ पर लिस्ट जारी की गई है वो भी हम यहाँ पर आपको दिखा देते हैं। और अगर आप इनको डाउनलोड करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से इन दोनों सेंटरों की जो लिस्ट है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आपको वो लेटर दिखा देते हैं जो पीएनपी ने जारी किया है। ये यहाँ पर जो द्वितीय सेमेस्टर की जो परीक्षा कार्यक्रम है, सबसे पहले इनके लेटर में यहाँ पर डेट शीट दे रखी है कि कौन सी तारीख को कौन सी परीक्षा है। 5 तारीख को वर्तमान भारतीय समाज और प्रारंभिक शिक्षा के नवीन प्रयास होना है ये परीक्षा। 6 को विज्ञान, गणित और सामाजिक अध्ययन की परीक्षा होनी है। 7 को हिंदी और अंग्रेजी की परीक्षा होनी है जो कि द्वितीय सेमेस्टर की परीक्षा है। जिन विद्यार्थियों की 2017 बैच और 2018 बैच के द्वितीय सेमेस्टर में जिनकी बैक थी उनकी परीक्षा लगी है, और जो 2019 बैच के अभ्यर्थी हैं वो द्वितीय सेमेस्टर का एग्जाम देने जा रहे हैं उनकी परीक्षा लगी हुई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर नीचे ये पूरा इनकी सेंटर लिस्ट दे रखी है। आगरा, हाथरस, अलीगढ़, मथुरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, एटा, बरेली, पीलीभीत, इस तरह करके पूरे जनपद में यहाँ पर जितने भी सेंटर बनाए गए हैं उन सभी सेंटर्स की यहाँ पर लिस्ट यहाँ पर दे दी गई है। तो अगर ये पूरी लिस्ट अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, वहां से जाकर आप ये पूरा पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, चाहे आप सेकंड सेमेस्टर में हो, चाहे आप फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा देने जा रहे हो, तो आप अपने हिसाब से वो पीडीएफ का लिंक चूज कर लीजिए और उससे जाकर डाउनलोड कर लीजिए। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि जो deled चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा होनी है उसके लिए जो पीएनपी द्वारा लेटर जारी किया गया है, इस लेटर में भी पहले परीक्षा कार्यक्रम दिया हुआ है कि 9 तारीख को आपकी आरंभिक स्तर पर भाषा एवं गणित के पठन लेखन क्षमता का विकास और शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशासन की परीक्षा होगी।
10 तारीख को विज्ञान, गणित और सामाजिक अध्ययन की परीक्षा होगी। 11 तारीख को हिंदी, अंग्रेजी, शांति, शिक्षा एवं सतत विकास की परीक्षा होगी। अब इन अभ्यर्थियों की जो चतुर्थ सेमेस्टर की परीक्षा देने जा रहे हैं, 2018 बैच के प्रमोट हुए अभ्यर्थी और 2017 बैच और उससे पहले के बैच के अभ्यर्थी जो बैक लेकर आए हैं फोर्थ सेमेस्टर में, उनकी परीक्षा आयोजन की जानी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी सारे सेंटर्स की लिस्ट दे रखी है। आप जो भी सेंटर जिस भी जिले में पेपर देने जा रहे हैं वहाँ की लिस्ट, पूरी लिस्ट आप डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ से अपने जिले का जो सेंटर है वो आप देख सकते हैं। और दोस्तों बात रही एडमिट कार्ड की, जो सेकंड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा देने जा रहे हैं उनके एडमिट कार्ड पूर्व में जारी किए जा चुके हैं। अगर आपके कॉलेज से नहीं मिला है तो हो सकता है एक दो दिन में आपको प्रोवाइड करा दिया जाए, क्योंकि जो थर्ड सेमेस्टर के जो बैक प्रशिक्षु हैं 2018 बैच के, उनके भी जो एडमिट कार्ड है वो इशू कर दिए गए हैं। अगर उनको नहीं मिले हैं तो वो लोग अपने कॉलेज से संपर्क कर लें, ताकि आपको परीक्षा शुरू होते ही आपको एडमिट कार्ड लेने की दिक्कत ना रहे। इसीलिए आप लोग जल्द से जल्द अपना एडमिट कार्ड अपने कॉलेज से ले लें। और अगर आपके कॉलेज में एडमिट कार्ड मिल चुका है तो हमें नीचे कमेंट में बताएं अपने ज़िले का नाम और ये बताएं कि हाँ मुझे एडमिट कार्ड मिल चुका है, और अगर नहीं मिला है तो अपने ज़िले के नाम के साथ नीचे बताएं कि आपके ज़िले में अभी एडमिट कार्ड इशू नहीं किया गया है। तो उम्मीद करता हूं कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। और दोस्तों मैं फिर से बता देता हूं कि अगर आपको deled सेकंड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर की सेंटर लिस्ट चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और शेयर जरूर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरूर दबाएं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।